सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग कोई ऐसा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लियो अपने फ़ोन में कि आपका यहां पर दिख ही नहीं रहा है screen पर ही, मतलब आपको पता है कि वो इंस्टॉल हुआ है बट आपकी screen पर नहीं दिख रहा है, तो आप अपने इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो वो आज की इस video में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको देखना है जो आपके home screen पर जो एप्लीकेशन होते हैं इसमें आपको अच्छे से एक बार चेक करना है। अगर नहीं मिलता आपको यहाँ पर, तब आपको क्या करना है वो ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन करना है। अगर आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया तो यहाँ पर आपको उस एप्लीकेशन का नाम डालना है और उस एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप उस एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर अगर उसका ओपन करने का दिखाया जा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे ओपन लिख के आ रहा है तो ये एप्लीकेशन हमारा इंस्टॉल है, यानी कि ठीक है, तो यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन अगर आप उस एप्लीकेशन को जब देखते हो तो यहाँ पर अगर इंस्टॉल का ऑप्शन आता है तो आपको उसको इंस्टॉल करना होगा। इससे आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि आपका एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल है या फिर नहीं, इससे आपको कंफर्मेशन हो जाएगा, इससे कंफर्म हो जाओगे आप कि हाँ हमारा एप्लीकेशन तो इंस्टॉल है। अब आपको क्या करना वो समझ लीजिए। अब आपको अपना फ़ोन जो है कि एक बार रीस्टार्ट करना, मतलब एक बार बंद करना है, स्विच ऑफ करना है अपने फ़ोन को, दोबारा से ऑन करना है। इससे जो कि 50% से ज़्यादा लोगों की इसी से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अगर उन लोगों को पक्का पता है कि उनका एप्लीकेशन इंस्टॉल हुआ है बट screen पर नहीं आया है, ठीक है। तो आप इस तरीके से कर सकते हो, एक बार अपना फ़ोन रीस्टार्ट कर लो। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती तो आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। यहाँ पर आने के बाद फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और फिंगरप्रिंट, फेस एंड पासवर्ड के अंदर आना है और आ जाना है प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन के अंदर, यहाँ पर आ जाना है आपको। और यहाँ पर आने के बाद फिर अब आपको एक ऑप्शन मिलता है हाइड ऐप का, यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखना है जो भी एप्लीकेशन आपको मतलब जो आपने इंस्टॉल किया था वो आपको देखना है कि यहाँ पर तो सिलेक्ट नहीं हो। ऐसा हो सकता है कि आपने उसको यहाँ पर हाइड कर लिया हो, गलती से हो गया हो आपसे, आपको ना पता हो, तो इस वजह से यहाँ पर अगर किसी एप्लीकेशन को आप हाइड करोगे तो यहाँ पर वो इस तरीके से टिक रहेगा। अगर उस पर टिक है तो आपको अनटिक कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आप ये चेक कर सकते हो, अगर एप्लीकेशन हाइड होगा तो आप यहाँ से अनहाइड कर सकते हो। और अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी नहीं सॉल्व होती है तब आपको क्या करना, तो आपको एप्लीकेशन एंड परमिशंस के अंदर आना है, ऐप मैनेजर में आ जाना है और फिर आपको यहाँ पर एप्लीकेशन को देख लेना है। जो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल किया था आपने वो एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिख ही जाएगा। 101% आपको वो एप्लीकेशन यहाँ पर दिखने वाला है, क्योंकि फ़ोन के जितने भी एप्लीकेशंस होते हैं वो सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर ऐप मैनेजर में देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। हालांकि जो हमने बाद में इंस्टॉल किया तो वो यहाँ पर आपको ऐप मैनेजर में मिलेंगे, लेकिन जो हमारे सिस्टम एप्लीकेशन होते हैं वो सारे हमें यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर जो हमारे सिस्टम के होते हैं, जो हमारे फ़ोन के होते हैं एप्लीकेशन, वो सारे यहाँ पर मिलते हैं। जो हम इंस्टॉल करते हैं वो सब हमें, वो सभी हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो अगर आपका एप्लीकेशन यहाँ पर दिख जाता है वो, ठीक है, जो अभी screen पर नहीं दिख रहा है, तो आपको इसके ऊपर इस तरीके से क्लिक करना है, एक बार इंटरनल स्टोरेज के अंदर आना और क्लियर डाटा कर देना है और फिर आपको वो जो है यहाँ पर देखना स्टार्ट हो जाएगा। और इतना सारा कुछ करने के बाद एक बार अपना फ़ोन फिर से रिस्टार्ट करना और आपको देखना है कि आपका एप्लीकेशन आपको दिख जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना।